भक्ति का अर्थ ये नहीं कि तुम जंगल चले जाओ, भक्ति का मतलब ये नहीं कि तुम सब छोड़ दो ना। छोड़ने का तो हम कभी नहीं कहते। छोड़ना है तो आप अपने भीतर की बुराइयों को छोड़ दीजिए, आप अच्छे भक्त हो जाएंगे। ठीक है मेरी मां। जैसे एक स्त्री का धर्म है पुत्र की सेवा करना, पति की सेवा करना, और अपने पुत्र को, एक मां अपने बेटे को इतना बढ़िया संस्कारी बनाए कि वो भगवान का भक्त बने या राष्ट्र भक्त बने, तो मां के द्वारा ऐसा बेटा तैयार कर दिया जाए जो राष्ट्र की सेवा करे या समाज की सेवा करे या भक्त हो, तो तुम्हारे द्वारा ऐसे पुत्र को तैयार करना यही तुम्हारी भक्ति है। मां की भक्ति यही है। एक पिता की भक्ति क्या है? आप अपने पुत्र को बढ़िया बनाओ, संस्कारी, भ्रष्टाचारी बना दिया आपने अपने बेटे को तो तुम पापी हो। फिर ये पाप किया तुमने, अब ये पाप का दंड तुम्हें मिलेगा कि तुमने ऐसी औलाद पैदा की जो भ्रष्टाचारी है, बेईमान है। तो बढ़िया काम करो, ये भक्ति है। हम आप लोगों को कथा सुनाते हैं, आप लोगों को कथा सुना के कोशिश करते हैं कि आप लोगों के अंदर भी भक्ति और प्रेम का भगवान के लिए दीपक जल जाए, भक्ति प्रेम का, और आपको भी बढ़िया सा ज्ञान मिल जाए समाज में रह करके भजन करने का। आपको समझाना, आपको सिखाना, आपको कथा सुनाना, यही हमारी भक्ति है। हमारे लिए आपकी सेवा करना भक्ति है, हमारे लिए माओ की सेवा करना ही हमारी भक्ति है, हमारे लिए गायों की सेवा करना। किसान की भक्ति क्या है? बढ़िया फसल बोना, समय पर जुताई करना, समय पर कटाई करना, उसमें ज्यादा से ज्यादा समय देना अपने खेत को, अपनी फसल को, और कम से कम मिलावट करना। मिलावट बिल्कुल ना करो। ईमानदारी से किसान खेती करे और कहे कि जो खेत से पैदा होगा वो भगवान के भक्तों की सेवा के लिए है। दो पैसा तो सबको चाहिए, तो आप अपना दो पैसे का भाव मिलेगा, वो तो जाएगा कहाँ? किसान हो तो पैसा मिलेगा, लेकिन आप इस भाव से खेती करिए कि हम जो भी अनाज उगाएंगे उस अनाज का या तो भगवान को भोग लगेगा या तो भक्तों का भोग लगेगा, भगवान या भक्त के काम आएगा। इसलिए शुद्धता से कार्य करो। आज इतनी मिलावटें हो रही हैं, ये ना हो। पैसे के लिए आप अपना ईमान ना बेचें कि अब कुछ भी जहर मिला के दे दें, आदमी खाए मर जाए।
आज नकली दूध बाजार में मिल रहा है, पिएगा आदमी तो मरेगा। लौकी में इंजेक्शन लगा दे रहे हैं लोग, रातों रात इतनी बड़ी से इतनी बड़ी हो जाती है। अब वो इंजेक्शन वाली लौकी वही खाएगा तो मरेगा। मतलब ये भक्ति नहीं है। कर्म को भगवान के लिए समर्पित कर देना भक्ति है, फिर वो कर्म भक्ति बन जाएगा। आप अपने पति को भगवान मानकर सेवा करें, ये भक्ति है। आप अपनी मां को भगवान मानकर सेवा करें, ये भक्ति है। अलग से कोई भक्ति नहीं होती। अलग से कौन सी भक्ति करेंगे? क्या भक्ति का मतलब निकलेगा फिर? जहां हो, जिस काम को कर रहे हो, उस काम को भगवान के लिए करो, भगवान जुड़ जाए, वो भक्ति है। उद्देश्य परमात्मा की प्राप्ति हो बस, कर्म के द्वारा।